सिनिमालवा में चोरों ने लगबगला को रुपय का पेश किम्ती चंदन का पेड़ सिनिमालवा शहर के मेन रोड इस दितर सारड़ा परिवार के एक गोडाउन के पीछे बाड़े में लगे हुए चंदन की पेड़ को चुडा ले गए घड़ना कुछ इस प्रकार से बताई चा रही है कि 30 से 40 वर्ष पुराना चंदन का पेड़ चंदन तसकरों ने गुरुवार रात के 8 फीट उची दिवार लांग कर कटर मशीन से चंदन का पेड़ काट कर ले गए जहाँ पर घर मालिक धर्वेंदर सारडा के बताय हुए अनुभाग के अधिकारियों से चर्चा करने पर उन्हें बताया है कि चंदन की बाजारों में कीमत लगभग 30 से लेकर 35,000 रुपए है और मेरे द्वार वन्मिभाग को जानकारी दे दी गई है उन्होंने साथ ही में बताया कि आपके पेड़ की लगभग 25 से 30 लाक 45 से 50 फुट थी जिसमें सीधा तना उसका 35 फुट से ऊपर का था वो अभ्याद चोरों के द्वारा काट के ले जाया गया मेरे खले के मामले की शिकायत की आपने मामले की शिकायत त्यूनी मालवा पुलिस थाने में आवेदन दिया गया है जिसकी पावती उन्होंने मुझे प्रदान करी है क्या कहना उनका अभी उन्होंने अपना आवेदन ले लिया है यह दर्जा भी नहीं करी है और चुकि आज मोर्रम का जुलूस निकल रहा था उसमें उनकी व्यस्तता थी उन्होंने बोला कि हम आगे आप देखते हैं कारवाई करने के पेड़ की मत आज की त कीमत है इधर से घुशे दिवाल के भेंसिंग के तार काटे उन्होंने उपर के कात साप किये मंगेज गुपता के प्लाट में से उस तरब स्पाइरल रखा उन्होंने इस पाइरल पे से चड़के अंदर कूदे हो और कूद के और काटे कल शाम को अपने आदमी आए जब मा वाइस ओप रैट्स के सिरिमालवा से संतोष चंदेल की रिपोर्ट